हाय डियर फ्रेंड, आप सभी देख रहे हैं Soil mechanics और Soil mechanics का ये लेक्चर नंबर सिक्स है। ठीक है, ये लेक्चर नंबर सिक्स है। फाइव वीडियो तक अपलोड हो चुके हैं और सिक्स वीडियो में कुछ क्वेश्चंस को हम देखेंगे। ठीक है, आ, ये क्वेश्चंस हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा गया था, वो क्वेश्चंस मैंने लिया गया लिया है। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आगे डिस्कस करूंगा कि ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो मैं डिस्कस करूंगा कि ताकि आपका कॉन्सेप्ट है, चाहे जो यूनिवर्सिटी के एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन को मैं ज़रूर आपके सामने लेकर आऊँगा कि ताकि, और वो भी कॉन्सेप्ट के साथ बताऊंगा कि ताकि आपका कन्फ्यूजन जो है वो दूर हो सके। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन दिया है जिसका वॉइड रेशियो दिया है, यहाँ पर देखिए उसका वॉइड रेशियो ई की वैल्यू दिया है, ई की वैल्यू कितना दिया पॉइंट सेवन, और इसका डिग्री ऑफ सैचुरेशन फिफ्टी परसेंट बताया है, पॉइंट फाइव वैल्यू दिया है डिग्री ऑफ सैचुरेशन का, ठीक है, पॉइंट फाइव दिया है, और जी की वैल्यू दिया है two point seven. Find out क्या करना है, देखो इसका वाटर कंटेंट फाइंड आउट करना है, पोरोसिटी फाइंड आउट करनी है, उसकी बल्क डेंसिटी फाइंड आउट करनी है, ड्राई डेंसिटी फाइंड आउट करनी है। प्लस तीसरे में क्या बोला है कि how much water increase, water कितना इंक्रीज करें without changing dry density, dry density को चेंज किए बिना कितना वाटर इंक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए उसे रिलेटेड वन बाय वन मैं बता देता हूँ कि सबसे पहले आपको जो वैल्यू दी है वो चीज़ें लिख लेंगे, जो गिवन डाटा है ना उसमें लिख लेंगे। ई की वैल्यू दिया हुआ है पॉइंट सेवन, ठीक है, उसके बाद से आप जी की वैल्यू देखें टू पॉइंट सेवन, फिर उसके बाद से एस की वैल्यू देखेंगे तो एस की value point five, zero point five, ये सारी वैल्यू दी है। तो सबसे पहले तो इसमें वॉइड रेशियो जो दिया है उसके बेस पे ये सहवाग वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। जो पहले वाटर कंटेंट फाइंड आउट करना है तो उसमें ये वैल्यू पुट करेंगे। देखो एस की वैल्यू भी पता है, ई की वैल्यू भी पता है, जी की वैल्यू भी पता है, तो सारे वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे तो वाटर कंटेंट आपका मिल जाएगा। यहाँ पर वाटर कंटेंट फाइंड आउट हो गया, twelve point nine six percentage आपका मिल गया। इस तरीके से इस फॉर्मूले में वैल्यू में पुट कर देंगे, आपको वैल्यू मिल जाएगी। आगे हमने फाइंड आउट किया उसका पोरोसिटी, पोरोसिटी का फॉर्मूला ये आप देख रहे हैं, ये फॉर्मूला याद रखेंगे। पोरोसिटी अगर फाइंड आउट करना है तो ये फॉर्मूले का यूज करके, तो ये फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दिए, वॉइड रेशियो पॉइंट सेवन दिया ही है, point seven one plus point seven कर देंगे तो ये आ जाएगा आपकी वैल्यू। ठीक है, वैल्यू में हंड्रेड का मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो ये परसेंटेज में आ जाएगा। ठीक है, हंड्रेड का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो परसेंटेज में आएगा, बाकी वैल्यू जीरो पॉइंट फोर वन आएगा। अगर वैल्यू देखेंगे तो पॉइंट फोर वन वन आएगा, परसेंटेज में हंड्रेड से मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये आ जाएगा। फिर बल्क डेंसिटी की अगर मैं बात करूँ तो बल्क डेंसिटी का ये फॉर्मूला है G plus S E in bracket फिर बाद में वाटर की density upon one plus E, ये फॉर्मूला याद रखेंगे। बल्क डेंसिटी का अगर कोई इस प्रकार से अगर वैल्यू दिया हो ना, अगर मान लो कि डब्ल्यू वाटर दिया हो और वॉल्यूम दिया हो तो इसके बेस पे भी ये मिल सकता है, लेकिन ये चीज़ें तो दी नहीं है, तो ये फॉर्मूले में अप्लाई करेंगे तो ये चीज़ें भी मिल जाएँगी, ठीक है। बल्क डेंसिटी में ये वैल्यू पुट करेंगे तो आपको मिल जाएगी। तो ये फॉर्मूले में देखिए जी की वैल्यू पुट कर सकते हैं, एस की वैल्यू भी दिया है, ई की वैल्यू भी दिया है, रो की वैल्यू वन होती है, वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है, ध्यान देना, ठीक है। कहाँ कौन सी वैल्यू दिया है उसके ऊपर डिपेंड करता है, तो ये वन है और वन प्लस ई की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दिया गया है। तो वो सॉल्व करने पे देखो, ये सबसे पहले तो देखो ये जो वैल्यू है ना, ये इनको सॉल्व करो, फिर प्लस करो 2.7 से, जो वैल्यू आ रही है उसमें ये वैल्यू ये 1.7 हो जाएगा, 1.7 से डिवाइड कर दोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। फिर बाद में ड्राई डेंसिटी का फॉर्मूला ये देख लीजिए, ड्राई डेंसिटी का ये भी यूज कर सकते हैं और ये भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। इन दोनों का यूज करके आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो दोनों का यूज वैल्यू सेम ही आएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि वैल्यू मैंने पुट किया two point seven into one G rho rho W one plus E का वैल्यू पुट किया तो ये वैल्यू इसको लेके मैंने यहाँ पर लिखा है, तो ये वैल्यू आ गई उसकी ड्राई डेंसिटी। इसका यूनिट लिखना ना भूलना, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये पॉइंट को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट इसमें क्या फाइंड आउट करना था। अब देखिए यहाँ पर आपको पता है कि डिग्री ऑफ सेचुरेशन अगर 0.5 है, ठीक है, तो अगर मान लीजिए degree of saturation, degree of saturation one कर दिया जाए, वन इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उसके सेचुरेटेड मतलब कितना पानी बढ़ा सकते हैं, सेचुरेटेड जितना, तो एस की वैल्यू वन रख देते हैं, तो वन रखने पे वाटर कंटेंट कितना आ जा रहा है, twenty five point nine percentage आ रहा है, ठीक है, 25.9। और वही पहले कितना था, 12.96 परसेंटेज आया था, तो कितना वाटर इंक्रीज करना पड़ा, तो इंक्रीज करना मतलब इसमें से इसकी वैल्यू माइनस किए तो आपका आ गया twelve point nine four, twelve point nine four जितना आपकी वैल्यू आ जाती है, ठीक है, twelve point approximate zero four जितना आ जाएगा जी, ट्वेल्व, ट्वेल्व पॉइंट समझ लो ना, ट्वेल्व पॉइंट समथिंग आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरीके से फाइंड आउट करेंगे तो आपकी वैल्यू फाइंड आउट होके आ जाएगी। कितना इंक्रीज करना है ये सारे पॉइंट आपको पता चल गया, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में लेबोरेटरी डिटर्मिनेशन की बात करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में लेबोरेटरी डिटर्मिनेशन की बात करेंगे। ये फाइव मिनट हुआ है, तो चलिए स्पेसिफिक ग्रेविटी के बारे में बता देते हैं। इस वीडियो में मैं लेबोरेटरी डिटर्मिनेशन की बात कर रहा हूँ। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी को कैसे, किस किस मेथड से स्पेसिफिक ग्रेविटी को फाइंड आउट किया जा सकता है, तो इसमें देखिए कई सारे हैं। डेंसिटी बॉटल मेथड भी है, पिक्नोमीटर बॉटल मेथड भी है, मेजरिंग फ्लास्क मेथड भी है, गैस जार मेथड भी है, श्रिंकेज लिमिट मेथड है, ठीक है। ये सारे मेथड से हम स्पेसिफिक ग्रेविटी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसमें जो मैंने फाइंड आउट किया है वो पिक्नोमीटर बॉटल मेथड का यूज करके किया है। तो इसको कैसे करते हैं, सबसे पहले ना एक पिक्नोमीटर बॉटल ले लेते हैं। पिक्नोमीटर बॉटल इस प्रकार से हम ले लेते हैं। ये यहाँ पर आप फिगर में देख रहे हैं कि ये जो मैंने लिया है ये पिक्नोमीटर बॉटल है, ठीक है, पिक्नोमीटर बॉटल है। तो सबसे पहले तो ये पिक्नोमीटर बॉटल जब एम्प्टी होगा तो उसका वे मास ले लेंगे, एम वन मास आ जाएगा, ठीक है, वेट मतलब मास ले लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, उसमें टू हंड्रेड ग्राम जितना सॉइल ले लेंगे। और 200 ग्राम सॉइल का ये खास याद रखना कि उसकी पार्टिकल साइज जो होगी वो 4.75 mm से 2.5 mm तक होगी। मतलब 4.575 mm से पासिंग होनी चाहिए और 2 mm पे रिटेन होना चाहिए। तो इसके बीच के जो पार्टिकल साइज हैं उस सॉइल को 200 ग्राम लेना है और प्लस ये पिक्नोमीटर जो बॉटल है उन दोनों का जो मास हो रहा है वो M2 है। ध्यान देना, जो हमने सॉइल लिया और पिक्नोमीटर का था वो दोनों के साथ जो मास आया वो M2 है। फिर बाद में उसके अंदर जो वाटर मिक्स कर दो, वाटर मिक्स करके एक ग्लास रॉड होता है, ठीक है, ग्लास रॉड, और उसके ऊपर एक मतलब प्रॉपर तरीके से यहाँ पर ढक्कन रहता है और ढका रहता है कि ताकि उसके अंदर वो एयर ना आए, ठीक है, ये भी पॉइंट को ध्यान में रखेंगे। और उससे ग्लास रॉड से वो क्या करता है, स्टिर करता है, पानी और मिट्टी को मिला देता है, ठीक है। उसके बाद ये एम थ्री मिल जाता है, जिसमें देख रहे हैं पिक्नोमीटर, सॉइल और वाटर तीनों हैं, तो ये एम थ्री मिल गया। फिर एम फोर, एम फोर में क्या करना है, ये जो इसमें मिट्टी और पानी ये सब मिलाए थे इसको अभी निकाल देना है, साफ़ कर देना है। फिर बाद में इसके अंदर डिस्टिल वाटर डाल देना, पूरा भर देना है। डिस्टिल वाटर के साथ इसका जो मास लिए पिक्नोमीटर प्लस डिस्टिल वाटर लिए तो एम फोर आया। एम फोर जब आ गया तो ये एम वन समझ में आ गया क्या है, एम टी जो पिक्नोमीटर था तो उसका वेट, एम टू क्या था, पिक्नोमीटर प्लस सॉइल का जो 200 ग्राम लिए थे, एम थ्री क्या है जो पिक्नोमीटर है प्लस सॉइल है प्लस वाटर है, ठीक है, वो फिर M four pycnometer plus water लेकर एम फोर मिल गया, ठीक है। इस तरीके से लेने के बाद हमने क्या कर दिया, स्पेसिफिक ग्रेविटी का ये फॉर्मूला है, इस फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर देते हैं, ठीक है। ध्यान देना, M two minus M one upon M four minus M one minus M three minus M two, ठीक है। देखो ऊपर वाले में क्या मिला है, ऊपर वाले में आपको देखो M two minus M one करने पे आपको जो सॉइल था ना, देखो 200 ग्राम, वो सॉइल का मास मिल गया, ठीक है। अपॉन में जो कर रहे हो तो M four minus M one तो वाटर मिल रहा है, वाटर कितना आपने ऐड किया वो मिल जा रहा है ना, पूरे पूरे जो बॉटल है उसमें से देखो एम वन क्या है, पिक्नोमीटर का वेट है, मास है, वो निकाल दिए तो उसमें जितना टोटल वाटर जितना होगा वो वो मिल जाएगा। माइनस यहाँ पे M three minus M two किया है, देखो एम थ्री और एम टू में माइनस कर रहे हो तो यहाँ पर जो वाटर मैंने मिक्स किया था वो वाटर बता रहा है, ठीक है। तो वो वाटर और ये टोटल वाटर में से माइनस करते हैं तो जो वाटर आ रहा है, मतलब वो वाटर किसका प्लेस बताएगा, उसके अंदर के जो सॉलिड पार्टिकल जो सॉइल है वो बताएगा, ठीक है। ये वही बता रहा है नीचे, और ऊपर क्या बता रहा है, एम टू माइनस वन, मतलब जो सॉइल था वो, और ये नीचे जो सॉइल के रिप्लेस में जो वाटर था वो, तो mass upon soil upon mass upon water आ गया, तो ये स्पेसिफिक ग्रेविटी ये बता देता है, ठीक है। तो ये पॉइंट को देखो, यहाँ सीव के लिए मैंने बताया था कि four point seven five M M से पासिंग होगा और टू एम एम पे रिटेन होगा, तो वो सीव का यूज करके और वो सॉइल का यहाँ पे यूज करेंगे। कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर मैं बता देता हूँ, कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट कि जो पिक्नोमीटर मेथड होता है वो use for coarse soil, pycnometer method जो होता है वो कोर्स सॉइल के लिए यूज होता है, तो आपको ऊपर से भी देख सकते हैं। फाइन सॉइल जो 75 माइक्रोन से कम होता है उसके लिए यूज किए थे, 75 माइक्रोन से, ठीक है। माइक्रोन की बात करें 0.075 mm से कम होता है वो फाइन होता है, और 0.075 mm से ज़्यादा होता है वो कोर्स सॉइल होता है, तो कोर्स सॉइल के लिए होता है। डेंसिटी बॉटल मेथड जो होता है ना वो ऑल टाइप सॉइल के लिए किया जाता है, ऑल टाइप सॉइल के लिए किया जाता है। तो इन पॉइंटों को ध्यान में रखेंगे। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नाम याद रखना, ये जो मैंने मेथड का नाम यहाँ पर बताया है ना, ये मेथड का नाम याद रखेंगे, ठीक है, कि density bottle method, pycnometer bottle method, measuring flask method, gas jar method, shrinkage limit method, ये चारों या पांचों याद रखने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि ये मेथड याद रहेंगे तो आपका जो क्वेश्चंस अगर जनरेट होंगे तो आप इससे रिलेटेड सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। देखिए मैं धीरे धीरे ट्राई कर रहा हूँ कि आपका जो आ, जितने भी मतलब कॉन्सेप्ट हैं, जितने भी पॉइंट है इसमें, वो सारा का सारा मैं आप तक पहुँचाऊँ, ठीक है। और जितने भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन रहे हैं वो सारे क्वेश्चन देखिए, लेबोरेटरी टेस्ट के रिलेटेड क्वेश्चन आता ही है, तो मैं यहाँ पर क्वेश्चन को अपनी लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो, ठीक है। लिख लो तो बेटर रहेगा कि ताकि आपका कभी भी एक बार रिवाइज करके और एग्ज़ाम दे सकते हो, ठीक है। तो आप इस तरीके से देखते रहो और कोई डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताओ। कोई अगर कोई पॉइंट अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो ज़रूर कमेंट करके बताएं कि ताकि मैं उसका रिप्लाई करूं और आपको वो जवाब भी देखूं, ताकि आपका डाउट जो है क्लियर हो सके। देखिए ये जो कम्युनिकेशन है ना, एक्सप्लेन करने का, टीचिंग का, वो वन वे कम्युनिकेशन है, और वन वे कम्युनिकेशंस में डाउट तभी क्लियर होगा कि जब आप कमेंट करेंगे और मैं उसका सोल्यूशन दूंगा, ठीक है। तो जो भी डाउट हो, जिस प्रकार भी डाउट हो, वो आपको कमेंट करके लिख सकते हैं और ये जो आपका वीडियोज है वो अच्छा लग रहा है तो लाइक करें। और ये अगर क्लियरिटी नहीं दिख रही है ना तो फोर्टी फोर एटी पिक्सल होता है, उस पर जाके क्वालिटी देखो, वहाँ पर ऊपर जो है ना वो डॉट डॉट करके होगा, उसमें जाओगे तो क्वालिटी होगा, क्वालिटी में जाओगे ना तो फोर एटी होगा, फोर एट्टी पी करके लिखा होगा। तो उस पर अगर क्लिक कर दोगे ना तो आपका ये जो स्क्रीन है एकदम क्लियर दिखेगा। तो इन पॉइंटों को भी ध्यान में रखेंगे। सो देखते रहिए और अपने आप को बेटर बनाते रहिए, और आप देख रहे हैं तो आपके जो दोस्त मित्र हैं उनको शेयर भी करें, ठीक है। क्योंकि मैं अगर मेहनत करके आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ तो अपने जो दोस्त मित्र हैं जो डिटेन हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं, उनको फ्रेंड उनको शेयर करिए कि ताकि वो बेनिफिट ले सकें। So thank you for watching this video.